दोस्तों beard जर्नी में कुछ बंदे ऐसे हैं जो कि यार बिल्कुल सीरियस होकर अपनी beard जर्नी स्टार्ट करते हैं और कुछ लोग होते हैं ना अपनी जर्नी को हल्के में ले लेते हैं। मतलब भाई वो मजाक मजाक में ही अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं और उनमें से कुछ लोगों को बहुत बेहतरीन शानदार रिजल्ट मिलते हैं। और ये ये जो सीन है ना बिल्कुल इस बंदे के साथ ऐसा ही हुआ है। ओके, तो भाई देख लो इनका ये स्टार्टिंग का ये हाल है, beard बिल्कुल है ही नहीं, सिर्फ चिन और मुस्टैच पर ये नेचुरल टर्मिनल beard है। लेकिन हाँ इस बंदे को बहुत बेस्ट रिजल्ट मिले हैं, ठीक, ये स्टार्टिंग के रिजल्ट है। अगर मैं दूसरे साइड का दिखाऊँ तो भाई यहाँ पर चेकआउट करो, बिल्कुल गाल चिकना है और हाँ स्किन से ही पता चल रहा है बंदे की एज ट्वेंटी प्लस है। ओके, तो चलो भाई मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ और कुछ तरीका भी मैं आपको बताऊंगा जो कि यार देखो वैसे तो भाई अगर तुम जर्नी स्टार्ट कर रहे हो ना तो मजाक मजाक में यार जर्नी मत स्टार्ट करना, हो सकता है तुम्हें भी रिजल्ट मिले और ये भी हो सकता है रिजल्ट ना मिले, लेकिन आप बिल्कुल तुम सीरियस में होकर अपनी जर्नी स्टार्ट करना। एक तो भाई तुम मोटिवेट हो गए रिजल्ट देखकर और हाँ तुम डेली यूज करोगे minoxidil, गैप नहीं करोगे। सबसे बड़ी चीज़ होती है दोस्तों डेली minoxidil यूज़ करना। कुछ लोग होते हैं ना डेली यूज नहीं करते हैं, गैप करते हैं। तो भाई चलो फाइनली मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। अगर वीडियो पसंद आएगी तो यार लाइक कर देना, चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर देना। अब यहाँ पर देख लो, बहुत से लोग बोलते हैं दोस्त आप सिर्फ एक ही बंदे का वीडियो बनाते हो। नहीं दोस्त, मैं देखो यार कई बंदों का रिजल्ट दिखाता हूँ, किसी किसी का दूसरा अपडेट तीसरा अपडेट दिखा देता हूँ, उनमें कुछ चेंजिंग होती है, बट जो बंदा ऐसे बोलता है ना मैं उनको बिल्कुल इग्नोर करता हूँ। समझ में आ रहा है? तो भाई यहाँ पर देख लो, इनका मैं आपको स्टार्टिंग का रिजल्ट दिखाया हूँ। यहाँ पर देख लो, मतलब भाई फॉलिकल्स गालों में बिल्कुल नहीं है। और जो चीज़ मैं बता रहा हूँ ना थोड़ा ध्यान से सुनना, बहुत काम का चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। ओके, और यहाँ पर देख लो कुछ दिन इन्होंने यूज किया और इनके भाई beard अचानक से ग्रो होने लगे। मैं स्टार्टिंग में ही बोला हूँ, कुछ लोग होते हैं जो कि यार beard जर्नी को हल्के में ले लेते हैं और मजाक मजाक में अपनी जर्नी स्टार्ट कर लेते हैं, और बाय the way उन्हें जब रिजल्ट मिलता है ना तो बंदा वहाँ से सीरियस हो जाता है, मतलब बिल्कुल सही तरीके से फॉलो करने लग जाता है और उनमें से कुछ लोगों को अच्छे रिजल्ट भी मिलते हैं। और ये इस बंदे के साथ बिल्कुल ऐसे ही हुआ है। तो भाई देख लो रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए हैं स्टार्टिंग में। और चलिए थोड़ा मैं एक इमेज और दिखाता हूँ भाई, इस साइड में देख लो, बाल तो भाई बहुत पतले हैं, लेकिन हाँ डेंसिटी की कोई दिक्कत नहीं है, कोई कमी नहीं है डेंसिटी की। और हाँ ये बंदा जो है ना mars का फुल किट यूज़ किया। और एक चीज़ बता दूँ दोस्तों, वीडियो काफ़ी दिनों के बाद आ रही है यार, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, इसकी वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। शायद मैं अपनी प्रॉब्लम वीडियो के लास्ट में बताऊँ तो भाई ज़रूर आप लोग सुनना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दिखाते हैं। अब यहाँ पर देख लो, इनका ये शायद तीसरा अपडेट है। मैंने इनका पहला और दूसरा अपडेट दिया था जब इन्हें रिजल्ट नहीं मिल रहे थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दिखाते हैं। और वैसे तो भाई मैं आपको फाइनल रिजल्ट तक लेकर जाऊंगा। और यहाँ पर देख लो भाई, आप लोग खुद चेकआउट करो, एक एक बाल इनके आपको साफ साफ दिखाई दे रहे हैं। लेकिन ज़्यादातर भाई ना ये जो सामने के रिजल्ट है यहाँ पर आपको मोटे बाल दिखाई दे रहे हैं, कहीं कहीं पर पतले बाल दिखाई दे रहे हैं। चलिए एक इमेज और मैं आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पर देख लो भाई, बिल्कुल क्लियर beard दिखाई दे रही है आपको, बिल्कुल साफ सुथरा बाल आपको दिख रहे हैं, ठीक है। Beard में प्रॉब्लम क्या है, देखो भाई beard में प्रॉब्लम ये है कहीं कहीं पर इनके पतले बाल ही हैं, लेकिन हाँ ज़्यादातर आ, मोटे बालों की संख्या आपको दिखाई दे रही है। अगर आप लोग minoxidil डेली यूज करते हो ना तो भाई आपको अचानक से रिजल्ट मिलेंगे। कुछ लोगों को ना minoxidil से बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलते हैं, लेकिन भाई वो बंदा क्या करता है, गैप कर देता है। और कभी-कभी तो कुछ लोग होते हैं ना minoxidil चेंज कर देते हैं, सोचते हैं मेरे को और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्त सबको पता है लालच बुरी बला है, किसी का रिजल्ट देखकर आप लोगों के अंदर लालच पैदा नहीं होनी चाहिए। ये बहुत बड़ी बात मैंने बोली है आप लोगों से, ओके। और यहाँ पर देख लो भाई, गर्दन के नीचे तो भाई बिल्कुल शिकायत है ही नहीं, बहुत अच्छे beard ग्रो हुए हैं। और हाँ, गर्दन के नीचे भाई मेरे को बाल ज़्यादातर मोटे ही दिखाई दे रहे हैं। मतलब सोचो ये बंदा मजाक मजाक में अपनी जर्नी स्टार्ट किया और बहुत बेहतरीन तरीके से इन्होंने अपनी दाढ़ी को ग्रो कर लिया। जो सपना था ना इनका फाइनली सच हो गया, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर देख लेना, अब इस साइड में देख लो भाई। वैसे तो मेरे को एक चीज़ यहाँ पर कमी लगी, मुस्टैच के आसपास आप लोग देख सकते हो कुछ लोगों के गैप रह जाते हैं, लेकिन इस भाई की पूरी के पूरे बाल उगा लिए हैं मुस्टैच के आसपास। अभी मैं आपको एक क्लियर तस्वीर दिखाता हूँ, यहाँ पर देख लो मुस्टैच के आसपास देख लो, जो ओट के नीचे, अ, बाल रहते ना वहाँ के एरिया में देख लो, मैं सर्कल कर देता हूँ, देख लो यहाँ पर भी फॉलिकल्स आ चुके हैं। मतलब भाई इन्होंने हद ही पार कर दिया, बहुत अच्छे रिजल्ट आए इनके। और हाँ एक चीज़ बता दो दोस्त, आप लोग जब Dermaroller यूज़ करते हो ना तो शुरुआत में ज़्यादा चौड़ में नहीं आना चाहिए। स्टार्टिंग में आप लोग धीरे धीरे यूज करो, जैसे एक दो महीने बीतेंगे ना तुम भाई तेज़ी से अगर Dermaroller यूज करोगे ना तो भी तुम्हें पता नहीं चलेगा मैं स्टार्टिंग में कैसे यूज कर रहा था और मैं अब कैसे यूज कर रहा हूँ। तो शुरुआत में अगर ज़्यादा लिमिट पार करोगे ना तो भाई एक महीने आते आते छोड़ कर चले जाओगे, यही कहोगे मेरी बस की बात नहीं है, पता नहीं और लोग कैसे अपनी दाढ़ी उगा लेते हैं, पता नहीं कैसे Dermaroller minoxidil daily use कर लेते हैं। तो दोस्त शुरुआत में ज़्यादा चौड़ में नहीं आना है, ओके। चलिए फाइनल रिजल्ट दिखाते चलते हैं। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो भाई यहाँ पर देख लो गर्दन के नीचे, ये मेरे को नहीं पता है, बट भाई अगर तुम वीडियो देख रहे हो ना तो बता देना ये कैसा दाग लगा है गर्दन के नीचे, स्किन पर देख लो। और यहाँ पर देख लो भाई की beard धीरे धीरे काले भी हो रहे हैं। और minoxidil देख लो इन्होंने लगाया है बट एब्जॉर्ब नहीं हुआ है स्किन में, ठीक है। ये क्योंकि भाई इन्होंने तुरंत पिक क्लिक करके मेरे को सेंड किया है, तो कोई दिक्कत नहीं है। स्किन तो भाई की रेड है, लेकिन धीरे धीरे minoxidil एब्जॉर्ब हो जाएंगे इनके beard स्किन में, ओके। अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल चल रहा है और रिजल्ट से रिलेटेड तो भाई कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। और मैं कोशिश करूंगा आज से डेली वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कराऊं, ओके। तो भाई यार आप लोग कमेंट भी नहीं करते हो, अबरार भाई डेली वीडियो अपलोड करो। अगर आप लोग कमेंट करते हो ना तो मेरे अंदर एक मोटिवेशन जागेगा, ठीक है। मैं खुद मोटिवेट हो जाऊंगा, जैसे आप लोग रिजल्ट को देखकर मोटिवेट हो जाते हो वैसे मेरे को भी होगा। तो आप लोग ज़रूर कमेंट करना अबरार भाई आप डेली वीडियो अपलोड करो। तो भाई यहाँ पर देख लो मुस्टैच सच में यार बहुत अच्छे ग्रो हुए हैं। और हाँ मुस्टैच की जो क्वालिटी है ना दोस्त, जो स्ट्रक्चर है बिल्कुल इरेक्ट है, बिल्कुल सीधे हैं। कुछ लोग बोलते हैं भाई मेरी मुस्टैच तो यार स्किन में ही चिपक जाती है। देखो दोस्त ये शिकायत वो लोग करते हैं जिनके beard के बाल बहुत पतले होते हैं। पतले बाल देखो भाई स्किन में चिपकेंगे जब तुम minoxidil लगाओगे, जब तुम पानी से अपना जो है कि देखो जब अपने चेहरे को वॉश करोगे ना तो भाई पतले बाल हैं चिपक जाते हैं। जब सूख जाता है ना तब पतले बाल बहुत कम चांस होते हैं कि आपके स्किन में चिपके, बट चिपकने से कोई दिक्कत नहीं है, ओके। चलिए थोड़ा नेक्स्ट दिखाते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं दिखाऊँ तो भाई देख लो पहले से ज़्यादा beard में सुधार हुआ है, ओके। यहाँ पर देख लो अभी भी बाल इनके मतलब भाई एक तरफ से देखा जाए ना तो उतने मोटे नहीं हुए हैं, मतलब कुछ तो टर्मिनल हुआ है, लेकिन हाँ बेबी हेयर्स आपको बहुत कम दिख रहे हैं। अगर वही बेबी हेयर्स मोटे हो जाए ना तो भाई की beard कंप्लीट तरीके से आ जाएंगे। अब यहाँ पर देख लेना, यहाँ पर बिल्कुल स्किन सूखा है, लेकिन हाँ ड्राइनेस नहीं है, इन्होंने minoxidil नहीं लगाया, लेकिन beard अब देख लो कितने अच्छे तरीके से दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। चलिए थोड़ा मैं नेक्स्ट दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो भाई गर्दन के नीचे थोड़ा चेकआउट करना, यहाँ पर देखो भाई इन्होंने beard को थोड़ा सेट आउट कराया था और जितने भी beard पहले से कट थे ना, कटे थे तो धीरे धीरे ग्रो हो चुके हैं। गर्दन के नीचे देख लो भाई beard बहुत अच्छे तरीके से आए हैं। अगर ये बंदा चाहे तो अपने beard को अपने मन मुताबिक हिसाब से सेट करा सकते हैं, जैसा मन करे तैसा ये करा सकते हैं। ओके चलिए थोड़ा नेक्स्ट दिखाते हैं। यहाँ पर देख लो भाई ये रहा थंबनेल का पिक्चर। और देख लो यार कुछ यूट्यूबर है ना मेरा थंबनेल अपने यूट्यूब वीडियो के थंबनेल में कॉपी कर रहे हैं, शायद आप लोगों में से बहुत से लोगों को पता भी होगा, बट मैं कुछ नहीं बोलता हूँ, ठीक है। आप लोगों को पता होगा वो बंदा कैसा जानकारी दे सकता है जो दूसरे का थंबनेल चुरा कर अपने यूट्यूब वीडियो के थंबनेल में लगाता है। ओके तो भाई चलो फाइनली थोड़ा मैं आपको चैट वगैरह दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको थोड़ा तरीका बताऊंगा। यहाँ पर देख लो इन्होंने अपने beard को थोड़ा ट्रिम वगैरह कराए हैं तो beard काफ़ी अच्छा लग रहा है और minoxidil डायरेक्ट आपके स्किन में ही एब्जॉर्ब हो रही है। पतले बालों में, सॉरी मोटे बालों में, चाहे पतले बालों में बहुत कम minoxidil लगेंगे, लेकिन हाँ पूरा कोशिश करना जितने भी minoxidil हैं आपके स्किन में एब्जॉर्ब हो, स्किन में लगें, ठीक है। यहाँ पर देख लो। तो चलो भाई वैसे तो मैं आपको पूरा रिजल्ट दिखा दिया हूँ, ये लास्ट है, लेकिन हाँ ये फाइनल रिजल्ट है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। चलिए थोड़ा चैट वगैरह दिखा देते हैं हम आपको। तो भाई ये रहा इस बंदे की पूरी जन्म कुंडली जो कि मैं आपको बिफोर एंड आफ्टर का पूरा रिजल्ट दिखा दिया हूँ। अब मैं आपको चैट दिखाऊंगा और सोल्यूशन भी बताऊंगा, ठीक है। अगर तुम डीमोटिवेट हो रहे हो ना अपने रिजल्ट को देखकर, तुम्हारी beard नहीं आ रही है, तो भाई तुम्हें कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिलेगा। चलिए थोड़ा चैट दिखा देते हैं। अब यहाँ पर देख लो भाई ये जितने भी रिजल्ट है ना बिल्कुल इसी बंदे के रिजल्ट हैं। स्टार्टिंग में इन्होंने भाई हल्के में ले लिया था, लेकिन जैसे इन्हें रिजल्ट मिलना स्टार्ट हुआ बंदा बिल्कुल सीरियस हो गया। ओके तो भाई यहाँ पर देख लो ये यहाँ पर ये बंदा क्या बोल रहा है, अभी भी बहुत सारे छोटे छोटे और मुलायम हेयर हैं। तो भाई देखो मैं तुम्हें बता दूं, अगर आपकी जर्नी कंप्लीट हो चुकी है, वैसे तो इस बंदे की पूरी जर्नी कंप्लीट हो चुकी है, 6 मंथ पूरा हो चुका है। ओके तो भाई देखो अगर beard में कोई भी कमी रहती है ना तो मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ, जिनके जर्नी कंप्लीट हो जाते हैं तो भाई minoxidil हमेशा की चीज़ नहीं है, minoxidil ना हमेशा की चीज़ नहीं है। आप सिर्फ minoxidil से अपने पतले बालों को ग्रो कर लो, चाहे तुमने साल भर लगाया या 2 साल लगाया, आपके beard मोटे हुए या पतले ही हैं तो भाई आप तुरंत वहाँ से Vitalizer लगाना स्टार्ट करो। ये जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ ना इसे हल्के में मत लेना, समझ रहे हो। कोई भी यूट्यूबर तुम्हें नहीं बताएगा जिस तरीके से मैं बताता हूँ, आप मेरा हर एक वीडियो चेकआउट कर लेना। ओके तो यहाँ पर ये बंदे का जो डाउट था ना मैंने क्लियर कर दिया। अगर भाई तुम्हारे beard में कोई दिक्कत है तो भाई तुम Vitalizer यूज़ करो, क्योंकि भाई इस बंदे के पूरे beard आ चुके हैं, चाहे ये मोटे हुए हों या पतले वाले हों, Vitalizer तो भाई लगाना पड़ेगा। Vitalizer यूज करने से ना आपके beard में 4 चांद लग जाएगी, ठीक है, पावर दोगुना हो जाएगा आपके beard की, ठीक है। चलिए थोड़ा और ऊपर दिखाते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान से पढ़ना आप लोग। मेरी जर्नी कंप्लीट हो गई है, सिक्स मंथ हो, सिक्स मंथ हो गया। तो भाई ये बंदा बोल रहा है ना मेरा जर्नी कंप्लीट हो गया, 6 महीना पूरा हो गया, ये बताओ मैं minoxidil यूज़ करूँ या Vitalizer लगाऊं। तो भाई देख लो यहाँ पर इन्होंने कुछ गलत लिखा है तो मैं सही करके बता रहा हूँ, मैं समझ गया हूँ, शायद आप लोग भी समझ गए होंगे। तो भाई देखो अगर तुम्हारी जर्नी कंप्लीट हो चुकी है, beard में कोई दिक्कत है तो यार Vitalizer यूज़ करो, अगर नहीं दिक्कत है तो भाई तुम स्किप कर सकते हो। कुछ लोग यार देखो उनके beard में ना दिक्कतें नहीं होती हैं, अच्छे beard आते हैं, जर्नी कंप्लीट भी हो जाती है, फिर भी वो लोग, अ, Vitalizer यूज़ करते हैं, तो भाई इससे कोई दिक्कत नहीं है। जिनका ये सवाल था मैंने आंसर दे दिया है, तो भाई आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पर देख लेना, ये दोनों एक साथ यूज करूँ, मतलब ये बंदा बोला या मैं दोनों प्रोडक्ट एक साथ यूज करूँ, एक साथ मत यूज करना, ओके, दिक्कतें होंगे, मुझे रिप्लाई कर देना। तो भाई ऑलरेडी मैं इनको रिप्लाई कर दिया था। तो चलो थोड़ा ऊपर दिखाते हैं। तो भाई ये देख लो, ये सारे रिजल्ट मैं आपको दिखा दिया हूँ, थोड़ा स्टार्टिंग से मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देख लो, क्या हाल है दोस्त, कुछ बात करनी थी आपसे beard ग्रो के बारे में। मेरे हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स हैं, बट तुम्हारे हंड्रेड्स के हो या मिलियंस में हो, मेरे को कोई मतलब नहीं है। ओके, तो भाई अच्छी बात है। तो यहाँ पर देख लो ये स्टार्टिंग के ये रिजल्ट हैं, ठीक है, ये स्टार्टिंग के इनके रिजल्ट हैं। और यहाँ पर देख लो ओके फुल किट यूज़ करूँ या Dermaroller और minoxidil. एक चीज़ मैं बता दूँ, इस बंदे को ना अचानक से धड़ल्ले रिजल्ट मिले हैं, एकदम अचानक से रिजल्ट मिले हैं। अचानक से रिजल्ट क्यों मिले हैं? क्योंकि ये बंदा है ना mars का फुल किट यूज़ किया था। और हाँ, ये बिल्कुल सत्य है, जिसने भी फुल किट यूज़ किया है उन्हें रिजल्ट मिलते हैं, वो भी कंप्लीट तरीके से, चाहे रिजल्ट लेट से मिले। वैसे तो भाई बहुत से लोगों को जल्द ही रिजल्ट मिल जाते हैं, स्टार्टिंग से ही रिजल्ट मिल जाते हैं। कुछ लोग लापरवाही करते हैं, फुल किट यूज़ करते हुए भी उनमें दिक्कतें होती है, उनमें दिक्कतें पाई जाती है। यहाँ पर देख लो ओके फुल किट यूज़ करूँ, ठीक, तो भाई ये बंदा ना फुल किट यूज़ किया है। और हाँ, फुल किट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या तो आप वन बाई वन करके प्रोडक्ट चेकआउट कर सकते हो। तो भाई मैंने आपको पूरा जानकारी दे दिया है, अगर आपके beard नहीं आते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, Biotin से रिलेटेड, Dermaroller से रिलेटेड और minoxidil से रिलेटेड मैंने हर एक वीडियो बनाया, आप लोग चेकआउट कर लेना। ओके, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।